रक्षा बंधन आने वाला है इस दिन भाई बहन के प्यारे रिष्टे को सेलिब्रेट किया जाता है इस दिन को और भी खास बनाने के लिए सही दिशा और सही मूरत में राखी बांधना बेहद जरूरी होता है इस साल बहने अपने भाईयों को किस मूरत में राखी बांध सकत पंडित नंद किशोर मुदगल जी से मिली है पंडित जी ने लोकल इटीन को बताया कि इस साल 19 अगस्त सोंबार को रक्षा बंदन का त्योहार मनाया जाएगा बता दे पूर्णिमा के दिन ये त्योहार मनाया जाएगा लेकिन इस दिन भद्रा का भी साया रहेगा भद्रा मे राखी बांदना अशुब माना जाता है वैदिक पंचांग के अनुसार 18 अगस्त को रात 2 बचकर 21 मिनिट से भद्रा की शिरुवात हो रही है जो अगले दिन 19 अगस्त को 1 बचकर 24 मिनिट तक रहेगा ये भद्रा पाताल लोक का भद्रा होगा भद्रा काल में रक्षा सूत बांदना अशुब माना जाता है ऐसे में 19 अगस्त को दोपहर 1 बचकर 24 मिनिट के बाद राखी बांदी जाएगी उन्मेस अगस्त सोंबार को दोपहर एक बचकर चौबिस मिनिट से लेकर शाम चे बचकर पच्चिस मिनिट तक रक्षा सूत्र बांधने का शुप समय है इस समय में रक्षा सूत्र बांधने से भाईयों को लंबी उम्र, एश्वर और सौभागे का वर्दान मिलता है बहनों को किस दिशा में राखी बांधनी चाहिए, वहीं राखी बंधवाते समय भाईयों का मुख किस दिशा में होना चाहिए, आईए इसके बारे में भी जान लेते हैं पंडित जी इसके बारे में क्या कहते हैं, सुनिए आप अपने भाई को पूरव की और मुख करके बिठाएं पूरव मुख और आप अपने उत्तरमू बैठें और दाहिने कलाई में रक्षा बंधन करें, मौली का रोली का टीका लगाएं, अक्षत लगाएं और भाई से कहें कि हमारी रक्षा का दाईतु तुम्हारे उपर रह और भाई का करतब भी होता है बहन की रक्षा का दाइत्व अपने उपर लेना जिस प्रकार की कलाई में रक्षा का बंधन होता है वह सूता नहीं है वह धागा नहीं है वह रक्षा का प्रतीक है आने वाले राखी के तुहार पर कई शुब संयोग भी बन रही हैं। बताते सरवार्थ सिध्धी योग के साथ रवी योग और शोभन योग भी बन रहा है। इतना ही नहीं इस दिन सावन महीने का आखरी सोमवार है। ये अदबुत संयोग इसे और भी शुपकारी बना रही हैं तो बहने और भाईयों इस रक्षा बंदन इन बातों का ध्यान जरूर रखें